हेलो, नमस्कार, मैं राजिंदरा जजोद पुरिया मनोव यानि काउंसलर आज के इस इनफोर्मेटिव वीडियो में आपका तहदिल से शुक्रियादा करता हूँ हमारे हाथ में क्या है, हमारे हाथ में हमारा जीवन है, ये खुबचूर जीवन जो हमें पुदर्त ने तोफा दिया है एक इनसान ने मुझे एक बहुत अच्छी बात बताई, वो मैं आपसे सांजा करना चाहूँगा कहा कि हमारे हाथ में ना तो बर्थ है ना हमारे हाथ में डेथ है जैसे दो अलफाबेट है ना B and D ना बर्थ हमारे हाथ में है ना डेथ हमारे हाथ में है लेकिन B और D के बीच में एक और अलफाबेट आता है वो कौन सा है? इतना तो आप ABCD जानते ही है C आता है एक अलफाबेट जो आप भी जानते हैं C का मतलब यह नहीं है कि C for cat C का मतलब है We have choice Choice is always there हमारे पास चुनाव की शम्ता है ना हमारे हाथ में जनम है ना हमारे आथ में मिर्त्यु है ना breath ना death लेकिन इसके बीच में जो जीवन है जो C है जो choice है इसके बीच में चुनाव हमारा है कि हमने जीना कैसे है हमने जीने का चुनाव कैसे करना है यह चुनाव की शम्ता हर किसी के पास नहीं होती जानवर चुनाव नहीं कर सकते है कि उन्हें किस area में रहना है कहां पर रहना है कौन सा आहार खाना है ये चुनाव उनके पास नहीं है लेकिन इनसान के पास चुनाव है कि उसने अपना जीवन किस प्रकार जीना है लेकिन इनसान क्या इस चुनाव की शक्ति का पुरा प्रयोग कर पाता है आज जितनी भी मानुसिक प्रेशानिया है इनसान के जीवन में आ आज डिप्रेशन से दुखी हैं लोग आज चिंता के मरीज हैं लोग ना बच्चा चिंता से बच्ता है ना बूड़ा चिंता से बच्ता सभी चिंतित हैं मैं देखता हूं कि सभी के चेहरों की जैसे हवासी निकल गई है बारा बज़े हुए हैं चेहरों के चेहरों पर कोई आभा नजर नहीं आती वो खुशी वाला महोल सभी के कंदे जुके हुए हैं किसी के उपर केरियर का बोज है कहते हैं हमारे उपर प्रिवार का बोज है प्रिवार बोज कम से बन गया प्रिवार खुशी का एक एहसास है ना कि बोज है कहते हमारे उपर जिम्मेवारियों का ब पीजिंऴारियों से जिनोंने वी और डी के बीच Спालो नहीं समझा कि हमारे से चुनाव की शमता है वह यह जा है नौए फिल चौकिन है कि हमारे सफेखरipper कर लें वुछी का चुनाव कर लें हम शांती का सुनाव कर लें हम ऐसास का चुनाव कर करना है दूसरे नहीं करना लेकिन इनसान आटोमेटिक मोड पे इतना चला गया है कि वो चुनाव भूल गया है आटोमेटिक जिन्दगी बस जैसे पंखे का बटन दबाते ही पंखा चल पड़ता है ना पंखे के जिन्दिगी को जीना किस परकार है लेकिन अगर आटोमोटिक मोड पर जीवन है मेकेलिक मन चुका है जीवन एक यांतरिक रूप से बस होई रहा है बस चलते ही जा रहा है तो जीवन बोज बन जाएगा प्रेशानी बन जाएगा इस प्रेशानी से उबरने के लिए आप B और D के बीच में बरत है और आट के बीच में चोइस को समज술 को समझे अगर आप अभी में इस वीडियो के मात Pin से समझवाएं तो बहुत अच्छी बात अब बरना आप मुसे बात कर सकते हैं जीवन में कहाँ आप जीवन का बहतरी चुनाव कर सकते हैं अभी कर सकते हैं इसके लिए आप फोन कर सकते हैं ओलाइन कांसलिंग की शिवा उकलब दें आपका जीवन शांती में हो आपका जीवन उत्सव बन जाए उमंग बन जाए ऐसी मेरी कामना है और यही मेरा मिशन है कि आपके जीवन में चानती आए मानसिक प्रिशानियों से आप बचे रहें इन मनोव्यादियों के सिकार आप ना हो अगर आप सिकार हैं आपके पास एक चुनाव की शमता है कि आप फोन करने का भी चुनाव कर सकते हैं और इस वीडियो को पूरा देख करके फोन मिलाने वाले भी हैं ये चुनाव भी आप ही का है इस वीडियो के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद